Hello everyone, welcome to another episode of BBD Beyond Books, जहां हम कोशिश करते हैं आपको दिखाने की वो दुनिया जो BBD की क्लासरूम से परे है और किताबों के बाहर की है। दुनिया काफ़ी बदल गई है, पढ़ने का तरीका बदल गया है, पढ़ाने का तरीका बदल गया है। वो कहते हैं ना कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो आज हम भी ऐसे कई पहलुओं पर बात करने वाले हैं। हमसे मेरा मतलब है मैं आपकी होस्ट युक्ति शर्मा और हमारी यूनिवर्सिटी की वो टीचर जो हर यूनिवर्सिटी इवेंट की कोर टीम मेंबर होती हैं। हमें कोई भी टेक्निकल इशू हो, हमें कोई भी नॉन टेक्निकल इशू हो, इनके पास हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। हमारी थोड़ी तीखी थोड़ी मीठी पर्सनैलिटी वाली Uma ma'am. Uma ma'am, welcome to our show.
Thank you so much Yukti.
तो बिफोर हम आगे बढ़ें और अच्छी अच्छी बातें करें, उससे पहले I would like for you to say something आपकी तारीफ में, हमारे शो की तारीफ में, मेरी तारीफ में।
तो मैं अपनी तारीफ नहीं करूंगी, मैं तुम्हारी तारीफ और एक शो की तारीफ करूंगी। सबसे पहले थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर ये जो MC का जो ये इनिशिएटिव है के लिए बहुत ज़्यादा ऑल the best आप लोगों को, आपकी पूरी को, क्योंकि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। हमें कुछ नया, कुछ अननोन सी चीज़ें जानने को मिलेंगी, चाहे वो हमारे फैकल्टी मेंबर्स हों और जो गेस्ट आप लेके आने वाले। तो I hope so कि कुछ अच्छा हमें सुनने और देखने को मिलेगा।
We are also hoping कि ये जो हम कर रहे हैं बहुत सक्सेसफुल हो और आप लोग सबको अच्छा लगे, आप लोग को भी अच्छा लगे। और तो बिफोर मैं और कुछ पूछूं, अब से पहले मैंने आप सुना था कहीं कि आपने मतलब अपनी पढ़ाई का एक हिस्सा गर्ल्स कॉलेज से किया है, तो और आपने कोएड में भी पढ़ाई की है।
हाँ बिल्कुल।
तो मैं एक बात बताऊं कि मेरे पेरेंट्स में मेरे पापा, he has always wanted me to be in all girls college, और मेरी मम्मी हमेशा से चाहती थी कि मैं कोएड में पढ़ूँ, तो मम्मी की चली हमारे घर में। तो आप का क्या मतलब डिफरेंस क्या था दोनों में, क्या आपका एक्सपीरियंस रहा दोनों में, अलग अलग कुछ है?
डिफरेंस एज सच तो बहुत ज़्यादा मुझे नहीं लगा, क्योंकि मेरी 9 to 12 की जो एजुकेशन थी वो गर्ल्स स्कूल में हुई, उसके बाद मेरा ग्रेजुएशन गर्ल्स स्कूल में हुआ, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा जब मैंने किया तो वो कोएड था, after that master was in coed. तो अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ तो दोनों ही फेज़ का ना अपना अलग अलग मज़ा और चार्म है। गर्ल्स कॉलेज में देखो आप सारा लड़कियां ही लड़कियां हैं तो हम अलग तरह की शरारतें करते हैं, ठीक। कोएड में आ जाते हैं तो कोएड में हमारा जो है बात करने का, कम्युनिकेट करने का, बिहेव करने का, रिस्पॉन्स करने का तरीका थोड़ा सा चेंज हो जाता है। बट अगर आपको एक सटल इन्वायरमेंट मिलता है और अगर आपको चीज़ें बैलेंस तरीके से प्रोवाइड की जाती हैं तो मुझे लगता है कि दोनों ही फेज़ का अपना बहुत ही अच्छा इम्पोर्टेंस है आपकी लाइफ में। और मैंने पर्सनली गर्ल्स कॉलेज में और गर्ल्स स्कूल में जितने मजे किए हैं उतना कोएड में पॉसिबल नहीं हो पाया, to be very honest.
मुझे भी लगता है कि मतलब जब एक स्कूल में एक ही जेंडर है आपके पास सब, तो ज़्यादा फ्रीडम या आप थोड़े ज़्यादा ओपन हो सकते हो compare to the coed.
Exactly.
But अगर आपको एक फ़ायदा कोएड का गर्ल्स के कॉलेज के ऊपर बताना हो तो वो क्या हो सकता
दरअसल फिर हम ना बैलेंस तरीके से सोचना सीख जाते हैं। जब हम गर्ल्स कॉलेज में या पूरा एक ही जेंडर के एनवायरनमेंट में होते हैं तो ये हम जेंडर स्पेसिफिक सोचने लगते हैं कि लड़कियों की क्या प्रॉब्लम है, लड़कियां कैसा सोचती है। बट जब हम कोएड में आते हैं तो हम दोनों के पर्सपेक्टिव से सोचना सीख जाते हैं। तो मुझे ये चीज़ कोएड में जो सिखाई जाती है, समझाई जाती है, जो एनवायरनमेंट होता है, वो कोएड का ये पार्ट मुझे अच्छा लगता है, बैलेंस अप्रोच।
है? मैंने नोटिस किया आपने कहा था कि आपने गर्ल्स कॉलेज में काफ़ी शरारतें करी हैं, अगर आप कुछ बताना चाहें तो ये कैसी टाइप की शरारतें हैं?
हाँ, एक शरारत है जो हम लोगों ने की और मैं अपने टीचर से सॉरी बोलना चाह रही हूँ ऑन कैमरा। हम लोगों ने, मतलब मेरी जो एजुकेशन हुई है that is from science background और मेरा बायोलॉजी बैकग्राउंड से, और उसमें हमें केमिस्ट्री के प्रैक्टिकल्स करने होते हैं। और 12th class में हमारा एक प्रैक्टिकल सेगमेंट होता है जिसमें हमें H2S gas बनाना सिखाई जाती है and that is very pathetic gas. तो जब वो गैस फॉर्मेशन होती है तो गैस फॉर्मेशन होने से पहले उस पूरे इक्विपमेंट को लैब में रखा जाता है। उसके बाद उसे, क्योंकि बहुत टॉक्सिक सी गैस होती है, तो हम लोगों ने, मतलब मैंने अकेले नहीं किया था ये सब कुछ, हमारा पूरा एक गर्ल का गैंग था। हमने उस को गैस जब तक वो बाहर इक्विपमेंट आ पाता उससे पहले उस इक्विपमेंट को प्लस अपने फैकल्टी मेंबर को, आप समझ सकते हैं क्या किया था, बंद कर दिया था। बट सडनली we realise कि नहीं, ये शरारत थोड़ी सी ज्यादा हो रही है, तो फिर हम लोगों ने गेट खोल दिया। It was about 10 second का टाइम था, बट हमने फिर ओपन कर दिया। हमने स्टाफ रूम के बाहर पटाखे भी फोड़े हैं, तो मतलब सब तरह के हम लोगों ने मजे कर रखे, शरारतें बहुत की हैं, बट पढ़ाई भी बहुत बहुत की।
और पढ़ाई, शरारतें, मतलब बैलेंस हर चीज़ का लाइफ में ज़रूरी है और शरारत ज़्यादा हो जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है।
<laughs> एग्जैक्टली,
<laughs> लेकिन while we are on subject of school and colleges, तो स्कूल कॉलेजेस के मुझे लगता है तीन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। एक तो आपका जो आप पढ़ रहे हो, और आपके फ्रेंड्स, और आपके टीचर्स।
बिल्कुल बिल्कुल, या
मुझे लगता है कि शायद टीचर्स का नाम सबसे पहले लेना चाहिए क्योंकि उनके बिना क्या ही पॉसिबल हो पाएगा एक स्कूल या कॉलेज में। तो हमारा जैसे आपके साथ रिलेशन है, थोड़ा ओपन है। मैं अपना पर्सनल बताऊं तो मैं जितने स्कूल्स में पढ़ी हूँ, हमारे यहाँ टीचर्स से इतनी बातें मैंने कभी नहीं करी हैं। पर अभी तो मैं बात कर ही रही हूँ, बट मैं पहले भी आपसे काफ़ी बातें हो चुकी हैं, तो ऐसे कभी मैंने टीचर से बातें नहीं करी। I have been very reserved from talking to teachers, और मैं हमेशा से ऐसे बच्ची रही हूँ जो जिसको डाउट पूछने में बहुत शर्म आती है, लेकिन आप लोगों से मैं पूछ पाती हूँ and I am very thankful to you. तो आपका आपके टीचर्स के साथ क्या इक्वेशन था?
अगर मैं कहूँ मेरे टीचर्स के साथ, मोस्टली टीचर्स के साथ बहुत ही ओपन तरीके का जो है मेरा बिहेवियर रहा है, कम्युनिकेशन रहा है। स्पेसिफिकली जब हम लोग जर्नलिज्म के बारे में पढ़ रहे थे तो मैं दो टीचर्स का स्पेसिफिकली नाम लेना चाहूँगी। हमारे राजीव पांडा सर थे वो और प्रभात शुंगलू सर थे। ये दोनों ही अपने अपने फील्ड पे महारथी। जर्नलिज्म से रिलेटेड आपको कोई भी टॉपिक पर बात करनी, Prabhat Shunglu sir is always ready. आप वाहियात से वाहियात सवाल भी पूछ लें क्लासरूम में, he always welcome. उनका एक ही चीज़ होता था कि सवाल पूछो, जब तक आप सवाल पूछोगे नहीं तब तक आपको सही और गलत सवाल पूछने में फ़र्क नहीं नजर आएगा। और जो हमारे राजीव सर थे उनका जो है सिनेमैटिक अप्रोच बहुत ही हम लोगों को लगता था कि हाँ इनसे सीखना चाहिए, सीखना चाहिए, सीखना चाहिए। तो जैसे हम लोग यहाँ पे आपको एक ओपन एनवायरनमेंट देने की कोशिश करते हैं कि कैमरा लगाओ, लाइव पे आओ, ये करो वो करो, तो वो अपॉर्चुनिटी हमें वहाँ पे मिलती थी बैक टू 2014 एंड 15।
तो मतलब आपकी बातों से मुझे लगता है कि आपके आपके टीचर से जैसे रिलेशन थे और हमारे आपसे जैसे, उसमें काफ़ी सिमिलैरिटी है।
हाँ, मतलब तुम लोग हमसे ज़्यादा फ्रैंकली हो, हम जो है उतना फ्रैंक नहीं हो पाते थे, बट हाँ काम के मामले में हमेशा सपोर्ट के लिए तैयार रहते थे, प्रोफेशनल फ्रंट पे भी। और बहुत सी चीज़ें होती थी जो हम डिस्कस करते थे सर अपने टीचर से, तो काफ़ी ओपन एनवायरनमेंट हमें मिला।
तो good for you ma'am, and हम बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप हमें भी वैसा एनवायरनमेंट दे रहे हैं। और अगर हम आगे बढ़ें तो मुझे लगता है कि पढ़ाई अपनी जगह है, बट पर्सनल लाइफ में फैमिली is very important, कि हर किसी की लाइफ में फैमिली इक्वल्स टू घर कई लोगों के लिए।
डेफिनेटली।
<laughs> तो आपका घर, आपकी फैमिली I hope है। मतलब जब आप यहाँ से कॉलेज में आती हैं या स्कूल जाती हैं तो कभी आपके घर, मतलब जैसे मैं कॉलेज घर से बाहर निकलती हूँ तो मुझे तुरंत लगता है कि अब मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। तो आपको कभी लगता है ऐसा कि अब मुझे घर जाना है?
हाँ, मतलब एक टाइम होता है ना, आप काम करते करते जब थक जाते हैं तो आपको एक ही कंफर्ट प्लेस दिखाई देता है, that is your home. और घर में आपके मम्मी हैं, आपके पापा हैं, आपकी फैमिली है, और मेरे पास तो दो छोटे छोटे मेरे भतीजे भी हैं। तो मुझे लगता है कि जैसे यहाँ से काम खत्म होता है तो एकदम से भाग के जाऊँ, and the smile they have on their face, specially जो छोटा वाला मेरा भतीजा है, तो वो बहुत सुकून मेरे लिए है कि उससे बढ़ के कोई चीज़ नहीं है। That smile is very very precious for me.
That's so sweet. Also मुझे मतलब अभी फेस्टिवल का सीज़न चल रहा है और मैंने सुना है कि आपकी काफ़ी बड़ी फैमिली है, तो कुछ ऐसा फैमिली फेस्टिवल रिचुअल्स हैं आपके घर में, क्योंकि सबके घर में होते हैं, एक फैमिली रिचुअल होता है जो हमेशा होना ही होता है।
दरअसल जैसा रिचुअल अगर तुम मुझे पूछना चाह रही हो वैसा रिचुअल है नहीं, बट हमने एक रिचुअल इजाद कर लिया है कि दीपावली के बाद जो गोवर्धन पूजा है और जो भैया दूज का दिन है, वो हम पूरे साल भले पढ़ाई करें, कुछ भी करें, उन 2 दिनों में हम में से कोई किताबें नहीं छूता है। हम सिर्फ और सिर्फ पूरा दिन बैठ के फिल्में देखते हैं। हम पूरा साल भर का चेकलिस्ट बनाते हैं कि कौन कौन सी फिल्में जो हमें देखनी है, और हम सारे भाई बहन मिल के पूरी रात एक रूम को हम थिएटर में कन्वर्ट कर देते हैं। And we are doing this from I think 7 to 8 years, 7 से 8 साल हो चुके हैं हम ये रिचुअल परफॉर्म करते हैं, बड़ा मजा आता है।
तो मतलब आपकी पूरी फैमिली मूवी बफ है, मतलब सबको मूवी सीरीज देखना।
पूरी तरीके से नहीं, बट हाँ वो जो 2 दिन है उसमें हमें यही काम करना है।
तो जब आपने कहा कि आप लोग सीरीज देखते हैं या मूवीज देखते हैं, तो आपको क्या लगता है आजकल जो सीरीज या मूवीज में जो ट्रेंड्स चल रहे हैं वो सही है समाज के लिए? Because OTT platforms काफ़ी ओपन हो चुके हैं और सबको एक्सेस है।
ये तो थोड़ा सा थियोरेटिकल आंसर हो गया है, बट फिर भी OTT platform इतना इतना ज़्यादा ओपन हो चुका है कि अगर अभी भी मुझे अपने घर पे कोई चीज़ लगा के देखनी है तो I have to think twice कि क्या मैं इसका प्रोमो भी ओपन करूँ या ना करूँ, क्योंकि उन प्रोमो में भी आप देखते हो बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जो टीनेजर को भी नहीं देखने चाहिए और उसका ओपन एक्सेस है। आपके घर में स्मार्ट टीवी लगा हुआ है, बच्चा कुछ भी क्लिक कर दे, उसे थोड़ी ना पता है इसमें क्या है क्या नहीं है। I think अगर सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो बहुत सारी चीज़ों को OTT platform पे चेंज किए जाने की ज़रूरत है, नॉर्म्स बनाए जाने की ज़रूरत है, और I hope कि जल्दी हमें इस दिशा में कुछ बेटर देखने को उम्मीद है। I think conversation is going towards seriousness.
हाँ, तो काफ़ी सीरियस हो गया है, तो थोड़ा एक छोटा सा रैपिड फायर राउंड कर लेते हैं जिससे थोड़ा माहौल हल्का हो जाए।
<laughs> बिल्कुल।
तो पहले तो मैं कुछ सवाल पूछूंगी आपसे, उसके बाद अगले सेगमेंट में जाएंगे।
ओके,
तो पहला सवाल है, अगर आपको एक स्पेसिफिक आपको सुपर पावर दी जाए कि ये सुपर पावर दे सकते हैं आप, तो आप क्या लेना पसंद करेंगे?
तो मैं गायब होना पसंद करूंगी।
ओके, आपकी फेवरेट कोई चाइल्डहुड मेमोरी हो?
फेवरेट चाइल्डहुड मेमोरी जब हम मम्मी पापा के साथ फोटो खिंचाने जाते थे studio।
Favourite thing about yourself, मतलब आपको अपने बारे में सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है?
कभी हार ना मानना।
ओह wow, that's nice. अगर आपको मौका मिले किसी भी 3 लोगों से मिलने का, जो हो सकता है वो जिंदा हो, हो सकता है वो अब नहीं हो यहाँ, तो आप किन तीनों से मिलना चाहेंगे?
मैं अपनी मम्मी के नाना नानी से मिलना चाहूंगी, क्योंकि मैंने सुना है कि वो मुझे देखने के लिए बहुत ज़्यादा बेचैन थे, but before I was in the earth वो दोनों ही पास ऑन हो गए, तो मैं चाहूंगी कि मैं उनसे मिलूं, पहली चीज़। उसके अलावा मेरे कुछ दोस्त हैं जो अब बिछुड़ चुके हैं, मैं उनसे मिलना चाहूंगी।
ओके, आपका कोई बिगेस्ट फियर क्या है आपका?
मेरा बिगेस्ट फियर सांप है, मुझे बहुत डर लगता है।
मुझे सांप बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छा, अगर आप कोई एक चीज़ दुनिया में बदल सके, कोई भी एक चीज़ पूरी तरह से, तो वो क्या होगी?
मैं लोगों की जो नेगेटिव मेंटालिटी है वो बदलने की कोशिश करूंगी, बट पॉसिबल शायद नहीं है।
बहुत ही कठिन चुन लिया आपने। अच्छा, कोई एक चीज़ जिसके बिना आप जी ही नहीं सकती?
I think मेरा फोन।
सब आजकल तो सबका ही है।
<laughs>
Okay, so next segment है दिस और दैट, मतलब मैं दो शब्द बोलूंगी, आपको उनमें से कोई एक चुनना है।
Okay okay,
तो are you cat person और dog person?
dog,
Chocolate और vanilla?
chocolate,
Beach, mountains?
mountain,
Planner या मतलब आप प्लान करती चीज़ें या स्पॉन्टेनियस करती हैं?
plan,
okay, coffee या tea?
tea,
Early bird, night owl?
out,
Past और फ्यूचर?
future.
Okay, तो यहाँ पे हमारा रैपिड फायर खत्म हो गया। आपने अभी कहा फ्यूचर, तो जब आपने <laughs> पास्ट और फ्यूचर में फ्यूचर को चुना है, तो ऐसा क्या है जो आप जिससे आप प्रॉम्प्ट हुई फ्यूचर चुनने के लिए कुछ?
Okay, दरअसल हम पास्ट को चेंज नहीं कर सकते, हम प्रेजेंट में जी रहे हैं और फ्यूचर को पूरा डिसाइड करने की पावर हमारे पास है। हम फ्यूचर में क्या करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, वो सब हम आज डिसाइड कर सकते हैं। तो मेरा फोकस हमेशा फ्यूचर पे रहता है कि जो मेरे गोल्स हैं, जो मैंने सोच रखा है, उसको अचीव करने के लिए मुझे कैसे काम करना है। That's why I choose.
Okay, सो आगे बढ़ते हुए मैंने सोचा था, जैसे मुझे लगता है, एक मैंने कहीं पढ़ा भी था कि हर किसी की ज़िंदगी में 5 चीज़ें होती हैं, वो 5 चीज़ें सबसे इम्पोर्टेंट 5 चीज़ें, तो आपकी ज़िंदगी में 5 चीज़ें और थोड़ा डिटेल में बताइए उनके बारे
ओके, अगर मेरे लाइफ में 5 चीज़ें, सबसे पहले तो मेरी मम्मी और मेरे पापा, और मम्मी का जो दर्जा है वो थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ के है, और अब ज़्यादा जैसे जैसे हम दोनों ग्रो कर रहे हैं एज वाइज, हम दोनों के बीच जो बॉन्डिंग है वो बहुत ज़्यादा और ज़्यादा गहरी होती जा रही है, होती जा रही है, होती जा रही है। पापा भी मेरे जो बहुत ही ज़्यादा मतलब प्राणों से प्रिय जिसे <laughs> कहते हैं वो है। इन दोनों के अलावा अगर मैं कहूँ तो मेरी फैमिली, वो मेरे लिए बहुत प्रेशियस है। मेरी किताबें, मेरी किताबों का एक पूरा एक ख़जाना मैंने बना रखा है। मेरी एक बहुत दिली ख्वाहिश है कि मेरे गांव में एक लाइब्रेरी हो जिसमें वो सारी किताबें फिट हो और मेरे गांव की लड़कियां उन किताबों को एक्सेस कर पाएँ। ये मेरी बहुत दिली ख्वाहिश है। तो मुझे मेरी किताबें बहुत पसंद हैं। प्लांटिंग का मुझे शौक है, तो पेड़ पौधे हैं इनके बारे में जानना, इन्हें उगाना, इनका रख रखाव करना, ये मुझे बहुत पसंद है। तो these are the things जिनके बिना मैं शायद नहीं एग्जिस्ट कर पाऊंगी कभी।
में। आपने प्लांटिंग की बात की तो मेरी मम्मी भी मतलब उनको गार्डनिंग का बहुत शौक है, हमारा पूरा घर गमलों से भरा हुआ है एंड I think कि वो काफ़ी मुश्किल काम है क्योंकि उनका भी बच्चों की तरह ख्याल रखना पड़ता है और बहुत सारी चीज़ें करती हैं वो उनके लिए।
एग्जैक्टली, बहुत ज़्यादा।
ऑल्सो आपने कहा किताबें, तो I am also reader myself, but क्या फिक्शन पढ़ती हैं या नॉन फिक्शन पढ़ती हैं?
मैं फिक्शन पढ़ना ज़्यादा पसंद करती हूँ, बट अभी मैंने कोशिश की कि मैं स्विच करूँ कि कुछ नॉन फिक्शन बुक्स पे भी जाऊँ।
तो आपकी प्रेफर्ड लैंग्वेज क्या है, मतलब हिंदी या इंग्लिश?
हिंदी।
तो आपने लास्ट क्या पढ़ा था?
मैं अभी लास्ट मैंने एक पढ़ा था आपका Bunty, that is written by मन्नू भंडारी बहुत ही अच्छी ऑथर है और वो जो साइकोलॉजी रीड करती हैं किसी भी इंसान की, whether it is male, female, और स्पेसिफिकली इन this novel एक बच्चे की साइकोलॉजी उन्होंने जिस तरीके से रीड किया है।
मन्नू भंडारी। तो मतलब आपने काफ़ी किताबें पढ़ी होंगी, जब आपने कहा किताबें बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी लाइफ का, तो क्या किताबें आप, वैसे मैंने तो कभी कभी लगता है ना कि असली दुनिया इतनी अच्छी नहीं है तो किताबों में दुनिया मिलती है, तो आपका भी ऐसा ही सोच है कि किताबों की दुनिया ज़्यादा अच्छी लगती है?
अगर आप कुछ अच्छा पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो वहां पे आप देखेंगे कैरेक्टर भले अलग हैं, नाम भले अलग हैं, पर जो सिचुएशन आप डे टू डे लाइफ में फेस करते हैं, कहीं ना कहीं वही सिचुएशन वहाँ पे आपको दिखाने की, समझाने की कोशिश की जाती है। और अगर आप थोड़ा सा गहराई में उन नॉवेल्स को रीड आउट करने की कोशिश करें तो आपके बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। थोड़ी गहरी बात है बट हाँ।
तो मतलब आपका फेवरेट जॉनरा क्या है?
मेरा अगर मैं कहूँ तो मुझे डे टू डे लाइफ जो होता है, मिडिल क्लास क्राइसिस जिसे हम कहते हैं, उसमें चाहे वो फीमेल की लाइफ का क्राइसिस हो, चाहे वो मेल की लाइफ का क्राइसिस हो, चाहे वो एक यूथ का क्राइसिस हो, इन क्राइसिस पे जो नॉवेल्स लिखी गई हैं वो मुझे बहुत पसंद।
मतलब क्राइसिस मैनेजमेंट,
हाँ, क्राइसिस है और क्राइसिस मैनेजमेंट तो खैर दिखाने की कोशिश की जाती है, बट अगर आप अभी का ट्रेंड फॉलो करो तो वहाँ पे जैसे कि फिल्मों में होता है कि हैप्पी एंडिंग है, बट लाइफ की there is no happy ending, वहाँ कुछ भी कभी भी हो सकता है और आपको नहीं पता होता नेक्स्ट मूव क्या किसका होने वाला है। सिमिलरली इन किताबों में भी आपको वही चीजें, मुझे ये वाला ट्रेंड ज्यादा बेटर लगता है।
मतलब पे रियलिस्टिक एंडिंग हो, हैप्पी एंडिंग की तरफ लीड ना करते हुए जो लाइफ में हो सकता है वो।
बिल्कुल बिल्कुल।
ओके, तो आप हमारे व्यूअर्स को कुछ किताबें सजेस्ट करना चाहें?
बिल्कुल मैं सजेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप शुरू कर रहे हैं तो आप प्रेमचंद से शुरू कीजिए। बहुत ही नॉर्मल सी लैंग्वेज में आपको गाँव की तस्वीर देखने को मिलेगी। आप राही मासूम रज़ा को पढ़ सकते हैं, आप राजेंद्र को पढ़ सकते हैं, एज I said Manu Bhandari को आप पढ़ सकते हैं, जैनेन्द्र को पढ़ सकते हैं, अज्ञेय को पढ़ सकते हैं। पोइट्री की अगर आपको थोड़ी सी लत है तो आप सुमित्रा नंदन पंत को पढ़ सकते हैं, निराला को पढ़ सकते हैं, महादेवी को पढ़ सकते हैं, दिनकर को पढ़ सकते हैं। तो लिस्ट बहुत लंबी है। तो ये कुछ स्पेसिफिक नाम है जो जैसे आपने बोला वैसे ही मेरे दिमाग में और मेरे जुबान पे आए, तो इनको आप पढ़ सकते हैं और आपको मजा बहुत आएगा।
मतलब मुझे लगता है आपने इतने दिग्गज लोगों की किताबें या कविताएं पढ़ी तो आपकी हिंदी बहुत अच्छी।
हाँ, कुछ तो असर आया ही है।
तो और आजकल हिंदी को थोड़ा इतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया, मतलब मैं जितने लोगों को जानती हूँ जो किताबें पढ़ते हैं कोई हिंदी नहीं पढ़ता है, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हिंदी में आपको अपनापन मिलेगा और जब तक आप सपने अंग्रेजी में ना देखने लगे तब तक आपको हिंदी पे ही फोकस करना चाहिए। हिंदी का मतलब ये नहीं कि आप एकदम शुद्ध हिंदी में वार्तालाप करने लग जाएं। हिंदी में किताबें ऐसी हैं जो बहुत सहज भाषा में आपको अवेलेबल हैं, तो उन भाषाओं को पढ़िए, अपनी भाषा को जानिए, समझिए, अपने संस्कृति से जुड़िए, क्योंकि आपकी आइडेंटिटी ये है, आपकी आइडेंटिटी अंग्रेजी नहीं है। सीखना अच्छी बात है, बट अगर गुमा किसी भाषा पे करना चाहिए तो वो हिंदी है।
Okay, so thank you so much ma'am, this was very fun and very informative. बहुत मज़ा आया आपसे बात करके <laughs> और मुझे बहुत कुछ जानने को मिला और बहुत सारी चीज़ें थी जो मतलब अच्छी लगी मुझे सुनकर।
मुझे भी बहुत मज़ा आया। <laughs>
तो और I hope कि आप लोगों को भी अच्छा लगा हो एंड I hope कि आप हमारे साथ ऐसे ही आगे बने रहेंगे। तो ऐसे ही मज़ेदार और बहुत इन्फॉर्मेटिव कॉन्वर्सेशंस के लिए बने रहिए हमारे साथ BBD Beyond Books पर।